ये मेरे साथ हुआ, ये मेरे साथ हुआ, ये मेरे को मालूम नहीं था।
तो उस हम्म हम्म।
एक्चुअली वो लेटर आपको दिखाना पड़ेगा, जो यहाँ का अप्रूवल लेटर मिलता है ना, वो आपको हमेशा अपने पास रखना पड़ेगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और लेकिन जिस दिन आया ना, उस दिन वाकई में आप मत कुछ मत पूछिए मेरे से कि क्या अंदर से खुशी था यार, रियली।
बराबर, सही बात है।
और immigration में वहाँ पे हालांकि कुछ पूछता नहीं है, वो पासपोर्ट देखता है, आदमी का मन में होता है क्या होगा क्या नहीं होगा, और कोई डरने वाला बात नहीं था।
देखिए ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आ, कि आप कैसे अपने आप को एक्टिव रखते हैं।
हम्म, हम्म।
मुझे लगता
मेरा जब मेरा जब बाहर निकला airport से तो मेरा दोस्त कॉल किया कि तुमने चेक किया क्या, तो मेरा जब वैलिड है जो मेरा work visa का, वो दो साल नहीं हुआ, मेरे को तेईस महीना का ही दिया था।
तेईस महीने का, तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है और नया आने वालों के लिए ये बहुत ध्यान देने वाली चीज़ें हैं।
हम्म।
आपको एक महीना दो महीना कम वीज़ा वो लोग लगा देगा तो लॉस आपको है, इसलिए आप ये ध्यान जरूर दीजिएगा कि कम से कम दो से चार दिन का गैप हो, और आप उसको बताओगे ना, जो immigration ऑफिसर है वो सही करेगा, उसी टाइम सही करेगा।
हम्म। या राइट।
उसमें आपका नाम में अगर स्पेलिंग का कुछ गलत हो गया तो वो भी उसी टाइम पे वो सही कर देगा और वो जो पहले आपको दिया है वो रिजेक्ट कर देगा। तो दोस्तों हड़बड़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बेहिचक बिंदास होके आइए कनाडा में, मोस्ट welcome. अब बहुत बढ़िया जगह है जी। अब
canada immigration में आने के बाद मुझे यहाँ का जो ऑफिसर होता है, जो वहाँ पे कुछ भी नहीं पूछा कि आप किस काम से जा रहे हो, कौन सी कंपनी है, तो मैं बस इतना ही पूछा।
दिल्ली immigration में क्या पूछा? हम्म हम्म।
बाकी वहाँ हाय दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम विश्वजीत सिंह।
अच्छा,
सो आप लोग को बताना चाहेंगे हम, देखिए कनाडा को लेके हम काफ़ी एक्साइटेड थे। जियो जियो दिन बीतता गया ना, जो जो प्रोसेस जो हुआ, उसके बाद सब चीज़ हो जाने के बाद हम बहुत एक्साइटेड हो गए, कब होगा, हम कब जाएंगे, एक ड्रीम जो है वो कब पूरा होएगा हमारा। तो बहुत सारा दोस्त लोग से बात भी करते थे, क्या प्रोसेस है, कैसे होता है, क्या होता है, लेकिन सब चीज़ हो चुका था, फिर भी दिल में एक सो
तो आपका जर्नी कैसा रहा? आ, कनाडा, इंडिया से कनाडा तक का सफ़र, आपसे क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया? और
तो जब हो जाने के बाद मैं दिल्ली का टिकट लिया, दिल्ली आया। दिल्ली से मेरा फ्लाइट था एक्चुअली कनाडा, एयर कनाडा। तो मैं दिल्ली आया, दिल्ली एक दिन मैं होटल में रुका और वहाँ से आने के बाद शाम का सिक्स ओ क्लॉक मेरा फ़्लाइट था। सत्रह घंटा का जर्नी था मेरा, और वहाँ पे या काफ़ी लंबा जर्नी था।
काफ़ी लंबा जर्नी, बराबर। हम्म, हम्म।
मैं सोचते रहा अरे यार ये इतना घंटा कैसे बीतेगा, लेकिन बहुत अच्छा बीता वो।
हम्म,
सबसे पहले मेरे को जब टिकट मिला ना तो मेरे को तेईस किलो लगेज मिला वहाँ पे, तेईस किलो प्लस सात किलो।
हम्म। बराबर बराबर। हम लोगों के टाइम पे 46 था, 23, 23 का हम मैंने भी दो लगेज बनाया था।
तो हम्म, हम्म,
बाद में ये लोग दिसंबर में आए तो थोड़ा लगेज कम कर दिया, मुझे लगता है क्रिसमस की वजह से कम किया होगा।
हम्म। क्रिसमस के वजह से कम हुआ।
हम्म, हम्म।
तो उस उस आदमी तो ज़रूरत का ही चीज़ लेके आता है। हालांकि मैं तो बहुत कुछ सामान लिया था लेकिन वो सब छोड़ दिया क्योंकि लगेज कम था।
हाँ, ट्वेंटी थ्री में आप क्या लेके जाओगे, नॉर्मल आप कपड़े थोड़ा बहुत कुछ में उसमें पूरा हो जाता है।
हम्म, हाँ।
Twenty three, twenty three plus seven था ना?
हम्म। twenty three plus seven था।
हम्म हम्म
फिर मैं वो सब चीज़ हो जाने के बाद जब फ्लाइट उड़ान भरी, फिर मैं आया यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक होता है कि immigration में कुछ मतलब आपका मेरा पासपोर्ट देखा और मेरा work visa था, तो work visa के अनुसार से वो वैलिड वैलिड डेट होता है पासपोर्ट।
हम्म।
अगर आपका ये है हम्म, पे कुछ लफड़ा नहीं हुआ।
नहीं, आपका है ना कि एक हॉपलेस आदमी रहता है, हॉपलेस होने की कोई ज़रूरत नहीं है।
या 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 हम्म
जब मैं आया तो मेरे से ये पूछा गया कि आप इसके पहले कहाँ काम किए थे। मन ये डिपेंड करता है कि पूछने वाला आदमी कैसा है। अगर वो थोड़ा सा रूडे किस्म का होगा तो कुछ अटपटी सवालें पूछेगा।
हम्म
हालांकि ये नॉर्मल चीज़ होता है जी, immigration में आपसे रिलेटेड ही सवाल पूछा जाएगा।
हम्म
तो मुझसे ये पूछा गया था कि आप इसके पहले कहाँ काम किए थे और डेट ऑफ बर्थ एक प्रूफ के तौर पे। देखिए एक चीज़ है, आपका पासपोर्ट का जब स्कैनिंग हो जाता है ना दोस्तों, तो हर एक डिटेल्स उनको मिल जाता है। तो ये एक बचकानी बात है, बचकानी इन द सेंस ये कहिए कि एक उनको नॉर्मली एक फॉर्मेलिटी पूरा करना होता है और आ, वो फॉर्मेलिटी पूरा करते हैं लोग। और अमूमन आप सही हैं तो कुछ डरने की और हिचकिचाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, तो अब कनाडा का तक का आपका
हम्म। तो या वो सब हो जाने के बाद फिर मैं आया यहाँ पे। तो यहाँ पे immigration में मेरा एक्चुअली और देखा कि पासपोर्ट का वैलिड पूछा, पासपोर्ट देखा, बाद में पासपोर्ट वैलिडिटी मेरा तो था ही।
हम्म
बॉर्डर ऑफिसर बोलता है यहाँ पे, हमारे तरफ में immigration बोलता है, लेकिन यहाँ पे जब कनाडा आइएगा ना तो यहाँ पे बॉर्डर सिक्योरिटी ऑफिसर बोलता है।
हम्म हम्म
वही आपको पूरा आपको पास करेगा, उसके बाद ही आप एंट्री कर सकते हैं। तो आपका पासपोर्ट लेगा।
हम्म हम्म, यहाँ यहाँ आपके कुछ क्या क्वेश्चन पूछा?
हम्म क्वेश्चन पूछा कि कौन सा कंपनी में जा रहे हो और एड्रेस बताओ कहाँ जा रहे हो।
हम्म हम्म
तो फिर मैं एड्रेस बताया जो मेरा एड्रेस है, और मेरा पासपोर्ट लिया <clears throat> और पूरा डिटेल्स चेक किया। और इंस्ट्रक्शन जो लेटर होता है ना, यहाँ का जो अप्रूवल लेटर मिलता है वो आपसे ज़रूर मांगेगा।
हम्म हम्म
ले, लेने के बाद आपको फिर आपका डिटेल्स चेक करेगा और आपको work visa का प्रिंट आउट निकाल के देगा।
हम्म हम्म
उसके बाद आप पासपोर्ट खुद के स्कैनिंग करना पड़ता है। यहाँ पे और बहुत सारा जगह है कि immigration में स्टाम्प मार दिया और जाइए, नहीं यहाँ पे ऐसा रूल्स नहीं है। आपको खुद का स्कैनिंग करना पड़ेगा यहाँ पे।
हम्म हम्म
स्कैनिंग कीजिए, उसमें बहुत सारा क्वेश्चन पूछता है, जैसे कि आपके बैगेज के अंदर क्या क्या है, लिक्विड आइटम है।
हम्म हम्म। और कितने दिन तक आप यहाँ पे रुक रहे हैं, और भी आपका आ, वीज़ा कितने से, कि, कि, कितने दिन का वीज़ा है, ये सब चीज़ें यही है।
हाँ मैं भी तकरीबन तकरीबन बीस या तीस क्वेश्चन रहेगा आपको, कुछ समझ इंग्लिश में ही रहेगा और आपको चूज करना है।
एक्चुअली देखिए हेल्प करने वाले लोग रहते हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि आपको कुछ डरने की ज़रूरत है।
हाँ डरने की बात नहीं है।
आपके वहाँ पे हर तरह की मदद करने वाले लोग रहते हैं, तो उसमें कोई हिचकाने की कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म हम्म
दोस्तों एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, और ये अमूमन ये देखने को मिला हमारे साथ जो भी कुछ लोग आए हैं उनके साथ भी ये हुआ है, जिस डेट को आप आए हो आफ्टर टू ईयर, अगर आप work visa में आ रहे हो तो आफ्टर टू ईयर वो बी, वो वीज़ा जो हमारा हो रहा है डेट, उससे दस दिन पाँच दिन का डिफरेंट होना चाहिए।
हम्म।
एक दो महीने का डिफरेंट होगा तो वो मुझे लगता है आपको लॉस होगा। तो आपको ये चीज़ें थोड़ी सी सावधानी बरतनी है। और वो लोग जब आपको work visa जो कुछ क्वेश्चन होगा वो पूछने के बाद जो आपको work visa पर स्टम्प वो लोग मार के देता है ना, तो उसी टाइम में बोलता है कि प्लीज़ यू कैन चेक, आप चेक कर सकते हो और चेक करके उसको बता सकते हो कि ये सही नहीं है और ये हमारे नाम में स्पेलिंग गलत है, जो भी है आपका डाउट वहाँ पे बताएंगे।
Yeah yeah this is the correct this is the correct.
हाँ, तो ये जर्नी है जी, कैसा लगा?
उसके बाद उसके बाद मैं सब चीज़ मेरा हो गया। मेरा जब लेटर मिला मैं बाहर निकला, ड्राइवर आया मेरे को पिक किया और मेरे को आके रूम पे छोड़ दिया।
हम्म हम्म
तो उसके बाद फिर मैं शाम में निकला दोस्तों के साथ। तो मैं तो मैं जो मेरा ड्रीम था ना कनाडा आने का, वाकई में यार क्या खूबसूरत जगह है यार। इतना मोस्ट मोस्ट वेलकम भाई लोग, बहुत अच्छा बहुत खूबसूरत चीज़ है।
अच्छा, बहुत अच्छा जगह, बराबर
सबसे बड़ा यहाँ का जो क्लाइमेट है ना, आपका जो इंडिया का क्लाइमेट, मैं मतलब मैं भी तीन चार जगह काम किया हूँ, दुबई रहा, सऊदी रहा, दिल्ली रहा, पूना रहा, लेकिन यहाँ का जो क्लाइमेट है ना, एक स्वच्छ वातावरण जो होता है ना, शुद्ध वातावरण, I like here.
बराबर, सही बात है। हम्म, बहुत बढ़िया है बात, सही बता रहा हूँ, दस साल की आयु बढ़ जाएगी। यहाँ का मौसम, यहाँ का जो वातावरण में शुद्धि है बहुत बढ़िया है, शुद्ध हवा है हर तरह से, तो चारों तरफ ग्रीन,
और मैं एक बात बताना चाहूँगा, देखिए आप लोगों को कि बहुत सारा कंट्री में जैसा कि वर्क को लेके होता है ना आदमी को कि आपको फोर्स किया जाता है, आप या आपको यहाँ कोई फोर्स नहीं कर सकता है कि आपको ये करना ही है, ठीक है, आपको ये करना ही है।
बराबर, ये चीज़ें हैं। हाँ
तो ये सब चीज़ है, बहुत अच्छा है, पॉजिटिव है।
ओके दोस्तों, बाय।
बाय।